नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, सेंधा नमक अपनाएं, चेहरे के गड्ढों को दूर भगाएं, त्वचा को बेदाग बनाता है सेंधा नमक। जी हाँ, क्या आप भी अपनी त्वचा पर होने वाले कील मुहासों के बाद होने वाले गड्ढों से परेशान हैं और इन्हें दूर करने के लिए उपायों की खोज कर रहे हैं? तो साल्ट स्क्रब आपकी इस समस्या को बहुत आसानी से दूर कर सकता है दोस्तों। जी हाँ, अब आपको खूबसूरत त्वचा पाने के लिए बाज़ार में मौजूद महंगे कॉस्मेटिक का इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा दोस्तों, या उसका सहारा नहीं लेना पड़ेगा। आप सेंधा नमक स्क्रब की मदद से खूबसूरत त्वचा पा सकते हैं। सेंधा नमक एक बेहतरीन ब्यूटी प्रोडक्ट है। इसके इस्तेमाल से डेड स्किन तो साफ होती ही है, साथ ही ब्लैक हेड्स भी दूर हो जाते हैं दोस्तों, और चेहरे के गड्ढे भी तेज़ी से भरते हैं। आइए आज हम जानते हैं त्वचा के दाग धब्बों को दूर करने के लिए सेंधा नमक का इस्तेमाल कैसे किया जाता है। सेंधा नमक और ओटमील स्क्रब। नमक और ओटमील का स्क्रब ऑयली त्वचा के लिए बहुत अच्छा होता है। इसके लिए आप ओटमील और सेंधा नमक को अच्छी तरह मिला लें और इसमें कुछ बूंदें नींबू के रस और बादाम के तेल की मिक्स कर लें। फिर इस स्क्रब से अपने चेहरे पर हल्के हाथों से स्क्रब करें। कुछ देर बाद स्क्रब करने के बाद चेहरे को गुनगुने पानी से धो लें दोस्तों, आपका चेहरा खिल उठेगा। सेंधा नमक और जैतून के तेल का स्क्रब। सेंधा नमक को अगर आप जैतून के तेल में मिलाकर चेहरे पर लगाते हैं तो इससे आपके चेहरे में निखार आता है। जी हाँ, अगर आपकी त्वचा ड्राई है तो साल्ट और ऑयल का यह पेस्ट आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है, क्योंकि यह आपके चेहरे को नमी प्रदान करता है दोस्तों। सेंधा नमक और नींबू का स्क्रब। जी हाँ दोस्तों, त्वचा के दाग धब्बों से छुटकारा पाने के लिए सेंधा नमक में कुछ बूंदें नींबू की मिलाकर पेस्ट बना लें, फिर इसे अपने चेहरे पर स्क्रब करें। हफ्ते में दो बार ऐसा करने से आप मुहासों, ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स को आसानी से दूर कर सकते हैं दोस्तों। सेंधा नमक और शहद का स्क्रब। सेंधा नमक और शहद का स्क्रब त्वचा में निखार लाने में मदद करता है। शहद टैनिंग को दूर करने का काम करता है और यह त्वचा को नमी भी प्रदान करता है। इस स्क्रब को बनाने के लिए एक कटोरी में सेंधा नमक लेकर उसमें कुछ बूंदें शहद की मिलाएँ। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करके चेहरे पर लगाकर थोड़ी देर के लिए छोड़ दें। सूखने के बाद त्वचा को पानी से धो लें। इस उपाय को हफ़्ते में दो बार करें, आपको लाभ होगा दोस्तों। तो देखा दोस्तों आप सभी ने, आज हम कुछ एक ऐसे उपाय लेकर के आए थे जो आपकी स्किन को हेल्दी और ग्लोइंग बना सकते हैं। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे दोस्तों कुछ एक ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।